हेई गाईज कैसे हो आप सब आज के वीडियो में हम देखेंगे कैसे फोटोशॉप में हम बैक्ग्राउंड पे किसी टेक्स्ट को प्लेस कर सकते हैं सबसे पहले पेंटूल यूज कर रहे हैं और जो भी हमारा क्यरक्टर है इसको पहले कट करके निकाल लेंगे अलग से हम ले क्लिक करेंगे यहाँ पे और make selection का एक option आज जाता है selection कर लेंगे feather को 0 रख लेंगे OK में क्लिक करेंगे automatically selection हो जाएगा make sure कि आप 2 layer copy करके रख ले एक को mask बना देंगे और background का जो layer है वो भी आपका enable रहेगा कुछ इस तरीके से ठीक है तो इसे on off करके हम यहाँ पे देख लेते हैं control button को hold करके click करेंगे जिससे कि जो selection का जो reason था वो भी हमारे पास वापस आजाएगा control and click कुछ इस तरीके से और यहाँ पे content aware हम करने वाले हैं तो सबसे पहले आप चले जाएंगे fill में और यहाँ पे content aware का selection करना पड़ेगा ok करेंगे तो जो photoshop का AI है वो automatically यहाँ पे उस background को replace करेगा कई बार यह पूरी तरह से हट जाता है अगर यह नहीं हटेगा तो patch tool यूज़ कर लेंगे और patch tool की मदद से जो है हम यहाँ पे इस background को जादा बहतर refine कर सकते हैं जो content आपने thumbnail में देखा है वो चीज़ अभी हम लोग create करेंगे इस तरीके से आप अपने videos के लिए या फिर आप कहीं पे भी किसे designs में posters वगेरा में इस तरह से बहुत ही अच्छा सा effect दे सकता है जिसमें जो character है उसके background में text को हम लोग place कर लेंगे कोई design, कोई graphic चाहते हैं कोई logo चाहते हैं उसे भी आ background में बिल्कुल इसी method से place कर लेंगे वीडियो आप सभी के लिए बहुत साद़ important है पहली बार हमारे videos को देख रहें guys नए हैं हमारे channel पे तो subscribe कर ले upcoming video के updates के लिए अच्छा लग रहा हो तो like करें कोई doubt है तो comment करके हमें जरूर बताइए and description में बाकी details आप check कर सकते है social media में मुझे follow कर सकते है आप चाहे तो special membership जो मैंने share किया वो भी आप यहां से join कर सकते है channel से special details के लिए आप जाके link पे click कर लेंगे तो यहाँ पे हमने दो layers रख लिए आप इन सभी दोनो layers को इस तरीके से set करेंगे अभी मैं एक full hd size का जो page मैंने रखा है वहाँ पे मैं ऐसे लेकर आ जा रहा हूँ description में आपको link provide कर दूँगा जाके इस image को download कर सकते है तो क्या text होगा जैसे कि dream life मैं आप रख रहा हूँ और selection कर लेंगे scale कर लेंगे uniform scale आप करेंगे और uniform scale करने के बाद background में proper place कर लेंगे तो जो character है दो चीज़े आपने यहाँ पे सिखनी है पहले चीज़ है कि किस तरीके से हम लोग background से जो character से अलग करते हैं और उसके बाद आप जाके text जो है इसे proper अच्छे से रख सकते हैं किस तरह का text चाहिए यानि font का style क्या चाहिए वो आप अपने according रख लेंगे जैसे आपका requirement है और यहाँ पे से proper मैं scale करके place कर ले रहा हूं कुछ इस तरीके से और यह बहुत ही beautiful सा look दे रेता है साथी साथ हम लोग color correction भी यहाँ पे सीख लेंगे कि कैसे color correction करना है ज्यादा detail में मैं नहीं बताऊंगा बट जो basic corrections होते वो definitely हम लोग यहाँ पे करने वाले है तो लोग का selection कर लेंगे guys multiple layer के selection के लिए shift button को hold करके आप कर सकते हैं यहाँ पे इसके position को set कर लेंगे यहाँ पे level का एक option आ जाता है level में यह जो है और यह lightness को control करता है और यह meet tones है यानि light और dark के बीच का section तो यह यहाँ पे आप adjust कर सकते हैं यहाँ पे click करके दूसरे वाले option पे चले जाएंगे जैसे कि color corrections वगरा या फिर आप इस option को pick कर सकते हैं से color थोड़ा सा जाधा वो इसमें और जाधा saturate कर देगा तो काफी जाधा अच्छा लगने लगेगा और भी कई सारे options हैं जैसे brightness, contrast, यह सब को pick कर सकते हैं या फिर आप इस वाले option को curves को ले सकते हैं और यहाँ पे blue को मैं highlight कर देता हूं इसे थोड़ा सा अप कर देंगे जिसे कि वो थोड़ा ज्याधा highlight हो जाए तो आप चाहें तो इन सब्य options को अच्छा से यूज कर सकते हैं तो मैं डिजाइन को बहतर बनाने के लिए तो उम्मीद करते हूं यह वीडियो आपको interesting and useful लगा होगा बाकि सारे changes के साथ आप एक पर practice कर लोगे कोई doubt है तो comment करके मुझे बताइए Photoshop के details के लिए आप playlist चेक कर लिजे that's all इस वीडियो के लिए इतना ही bye and check care